पैक्ट नमर वन पैक्ट नमर टू दोस्तो क्या आपको पता है एक बार एक सक्ष ने ताज महलाल किला और राष्पति भवन को ही बेच दिया था दोस्तो यह बात है कि यह सब किया कैसे तो दोस्तों नेटवर लाल किसी भी आदमी के हाथ के चाल को देखकर उनके सिगनेचर को कौपी करने में माहिट था और कहा जाता है कि उसने टाटा अंबानी जैसे कई बरे बिजनेसमैन के सिगनेचर को कौपी कर लिये थे इतना ही नहीं उसने राजेनर परसाजोदेश के राश्पती थे उनके भी सिगनेचर को कौपी कर लिया था जिसके मदद से उन्होंने बैंकों के साथ कई करोरों का गोटाला भी किया था वहीं ताज महल लाल की ला और राशपती भवन को भी एक foreigner के हाथों बेच दिया था वैसे दोस्तो आप लोगों ने भी कभी नेटवर लाल का नाम जरूर सुना होगा जिन पर एक movie भी बनी है दोस्तो नेटवर लाल के बारे में आपका क्या काना है हमें कमेंट सेक्षन में लिखना मत भूले है हैक नमर थरी दोस्तो क्या आपको पता है चैना हम सभी इंडियन्स के बालों से करोरो रुपया कमाता है लेकिन कैसे चलो आज मैं आप लोगों को बताता हूँ जब कभी भी हम अपना बाल करवाने किसी सेलून या बारबर के पास जाते है तो वो बारबर उन सभी बालों को 2-4,000 रुपय परती किलो के हिसाब से किसी लोकल बेंडर को बेच देता है और फिर वो कमपनी इसे चैना को एक्सपोर्ट कर देती है और इसका सबसे अच्छा उदारान है तीरुपती वालाजी मंदीर जहां हर साल काफी सारे भक्त अपने बालों को डोनेट करते हैं और फिर इन सभी बालों को इस मंदीर के एक ट्रस्ट के दुवारा लगभग 126 करोर रुपय में बेच दिया जाता है अब जो कोई भी कमपनी इन सभी बालों को खड़ीटता है वो उसे चैना जैसी कंट्री में एक्सपोट करने की सुचती है क्योंकि वहाँ जाकर उन सभी बालों की कीमत कई गुना बढ़ जाता है जिससे उस company को तो फैदा होता ही है साथ ही साथ जाइना भी इन वालों से करोर रूपया छपता है दोस्तो कि आप इससे पहले तक ये interesting facts जानते थे comment section में लिखना मत बूले Fact No.4 दोस्तो किसी भी गारी चलाते समय हेलमेट या सीट बेल्ट करना पहनना रैसेंस करना होना और फिर उस पर भारी जिरुवाना देना ये traffic rule तो सबको पता है लेकिन आज में आप लोगों को traffic के तीन ऐसे रूल बताने वाला हूं जिसे जानने के बाद आप अपना जिरुवाना और जेल जाने से बच सकते हैं Rule No.1 अगर आपका चलान कोई constable काट रहा है और वो आप से 100 पे से जादा ले रहा है तो आप उसे मना कर सकते हैं क्योंकि एक constable की चलान काटने के लिमिट 100 पे से जादा नहीं होती Rule No.2 अगर कोई भी traffic officer आपका चलान P.U.C आनि pollution अंदर कंट्रोल पर आपका चलान काट रहा है तो आप उसे भी मना कर सकते हैं क्योंकि P.U.C पर चलान सिर्फ R.T.O. officer ही काट सकता है Rule No.3 अगर आप traffic police के द्वारा पकरे जाते हैं तो आपको कोई भी traffic police officer गिराफ़तार नहीं कर सकता है क्योंकि गिराफ़तार करने का अधिकार किसी भी traffic police के पास नहीं होता दोस्तो क्या आप इस से पहले तक यह interesting rule जाम देखें कॉमेंट सेक्षन में लिखना मत बोलें पैक्ट नमर फाइव दोस्तो इंडिया को अपना कच्चा थी वा आइरलेंड स्रिलंका से वापस चाहिए यह वह आइरलेंड है जिसे साल 1974 में इंडरा गंधी सरकार ने स्रिलंका को दे दिया था लेकिन अब इंडिया को यह आइरलेंड वापस चाहिए और इसकी क्या पर स्रिलंका ने इस चीज़ का गरत फैड़ा उठाया और इंडिया के लोगों को ही यहां आने से बैंड कर दिया गया इतना ही नहीं यहां आने वाले सभी मचवारों को गिरफतार भी कर लिया गया इसलिए अब तामिल नादू की गौर्वर्मेंट ओफिसियली स्रिलंका स से भी ज्यादा का लोन देकर अले ही उसकी बहुत ही ज्यादा मदद कर चुकी है लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है स्रीलंका इंडिया को यह वापस करेगा कॉमेंट सेक्षन में लिखना मत भूले और प्लीच जैनल सब्सक्राइब कर ले प्लीच जैनल गया ठाइब कर लेक्षन में, भी जच्छों ज लेक्षन में, लेक्षन में, भी जा रगता है वापस करेभ़ता है